नमस्कार दोस्तों, gurukul academy में आपसे का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए विज्ञान के टॉप 50 क्वेश्चंस लेके आए हैं जो आपके आने वाले एग्जाम्स जैसे रेलवे, एसएससी, पुलिस, सीटेट या जिस एग्जाम में Science आती है उन सभी एग्जाम्स के लिए फ्रेंड्स ये वीडियो बहुत ही यूजफुल रहने वाले, बहुत ही फायदेमंद रहने वाले। फ्रेंड्स इस वीडियो में हमने वही क्वेश्चंस रखे हैं जो पिछले 10 से 15 सालों में बार बार एग्जाम से पूछे जा रहे हैं। अगर आप लोग किसी भी एग्जाम्स की तैयारी करें जहाँ पे जीएस एग्जाम में आती है उन सभी एग्जाम्स के लिए फ्रेंड्स ये वीडियो बहुत ही फायदेमंद रहने वाली, बहुत ही यूजफुल रहने वाली है। आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर ताकि आपके जो भी डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं। जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन देखिए, डेंगू बुखार किस रोग वाहक द्वारा संचरित होता है? जल्दी से आप बताएंगे फटाफट, 5 सेकंड का आपको वक्त मिलता है। डेंगू बुखार किस रोग वाहक द्वारा संचरित होता है? किसके द्वारा होता है? एडिज एजिप्टी के द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर, एडिज एजिप्टी। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रखना। आगे है, कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे आहार में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत होता है। क्या होता है जल्दी से आप बताएंगे। कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे आहार में ऊर्जा का प्रमुख स्रोत होता है वसा। क्या वसा होती है? बी हो जाएगा राइट आंसर, वसा, याद रखना आप लोग। बच्चों में अंगों की अस्थियां मुड़ जाती हैं यदि कमी हो। किस विटामिन की कमी से बच्चों में अंगों की अस्थियां मुड़ जाती हैं? विटामिन डी की कमी से। जी फ्रेंड्स याद रखना, विटामिन डी की कमी से बच्चों में बच्चों में अंगों की अस्थियां मुड़ जाती हैं। विटामिन डी, विटामिन डी को सनशाइन विटामिन भी बोलते हैं, इसको एक हार्मोन भी कहा जाता है फ्रेंड्स, ये भी आप लोग याद रख लेंगे। विटामिन डी का केमिकल नेम कैल्सीफेरोल होता है। मूत्र के स्रवण को बढ़ाने वाली औषधि को क्या कहते हैं? जल्दी से आप बताएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। मूत्र के स्रवण को बढ़ाने वाली औषधि को क्या कहते हैं? डायूरेटिक कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी रहेगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर, डायूरेटिक। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रखना। नेक्स्ट है, मैमथ पूर्वज हैं। किसके पूर्वज मैमथ? जल्दी से आप बताएंगे। मैमथ किसके पूर्वज हैं? किसके? हाथी के पूर्वज मैमथ। ऑप्शन नंबर डी रहेगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट है, फेरोमोन्स सामान्यतः उत्पन्न किया जाता है। किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है फेरोमोन्स? जल्दी से आप बताएंगे। किसके द्वारा? कीटों के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा राइट आंसर, कीटों के द्वारा उत्पन्न किया जाता है फेरोमोन्स। ऑप्शन नंबर डी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, भारत की सबसे बड़ी मछली कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी मछली कौन सी है? कौन है? व्हेल शार्क है भारत की सबसे बड़ी मछली। तो फ्रेंड्स बी रहेगा राइट आंसर, व्हेल शार्क, ये आप लोग याद रखना।
आगे है, निम्नलिखित प्राइमेटों में आधुनिक मानव का निकटतम संबंधी कौन है? निम्नलिखित प्राइमेटों में आधुनिक मानव का निकटतम संबंधी कौन है? कौन है? गोरिल्ला है। भी हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा राइट आंसर गोरिल्ला, ये आप लोग अच्छे से याद रखना। आगे है, निम्नलिखित में से कौन कीट नहीं है? निम्नलिखित में से कौन कीट नहीं है? कौन नहीं है? मकड़ी एक कीट नहीं है, भी हो जाएगा राइट आंसर। खटमल, घरेलू मक्खी, मच्छर सभी कीट हैं और कीटों की एक विशेषता है क्योंकि इनमें तीन जोड़ी टांगे पाई जाती हैं, ठीक है, यानी छह टांगे। अधिकांश कीट श्वसन कैसे करते हैं? किससे करते हैं? वातक तंत्र से करते हैं अधिकांश कीट श्वसन, भी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता? कौन? निम्नलिखित में से कौन अंडे देता है और सीधे बच्चे नहीं देता? कौन? एकिडना। एकिडना अंडे देता है, सीधे बच्चे नहीं देता दोस्तों, ये रहेगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक सर्प का भोज्य मुख्य रूप से अन्य सर्प है? निम्नलिखित में से किस एक सर्प का भोज्य मुख्य रूप से अन्य सर्प है? नागराज है। कौन? नागराज है। डी हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा राइट आंसर नागराज। चलिए आगे देखिए, तालाबों और कुओं में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों को नियंत्रित करने में मदद मिलती है? किसी को छोड़ने पर? गैम्बूसिया को छोड़ने पर। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर गैम्बूसिया। आगे देखिए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। कौन कहलाता है कोशिका की आत्महत्या की थैली? कोशिका की आत्महत्या की थैली कौन कहलाता है? लाइसोसोम कहलाता है कोशिका की आत्महत्या की थैली। ऑप्शन नंबर ए रहेगा दोस्तों राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है। कौन प्रदान करता है पत्तियों को हरा रंग? जल्दी से आप बताएंगे, पत्तियों को हरा रंग कौन प्रदान करता है? क्लोरोप्लास्ट करता है। कौन करता है? क्लोरोप्लास्ट भी हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्लोरोप्लास्ट, ये आप लोग अच्छे से याद रखना। नेक्स्ट है, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है? गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है? स्रावी करना है। डी हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर स्रावी। देखिए आगे, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? कौन सा रखता है? सेंट्रियोल रखो, सेंट्रियोल रखता है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी रहेगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर सेंट्रियोल, ठीक है ना। नेक्स्ट है, माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन क्या कहलाता है? माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? क्रिस्टी कहलाता है, क्रिस्टी। ये रहेगा बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर, ये आप लोग अच्छे से याद रखना, क्रिस्टी कहलाता है माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन। नेक्स्ट है, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? किसमें होता है? बिल्कुल किसमें? जीवाणु में होता है। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी रहेगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर जीवाणु, ये आप लोग अच्छे से याद रखना जीवाणु, ठीक है। नेक्स्ट है, जीवद्रव्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जीवद्रव्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? किसने किया था फ्रेंड्स? पुरकिंजे ने किया था। बी हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर पुरकिंजे। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद होना पुरकिंजे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, गुणसूत्र शब्द प्रदान किया, गुणसूत्र शब्द प्रदान किया। जल्दी से फ्रेंड्स आप लोग बताएंगे गुणसूत्र शब्द प्रदान किया किसने किया था? वाल्डेयर ने किया था। भी हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर वाल्डेयर, ये आप लोग अच्छे से याद रखना वाल्डेयर। नेक्स्ट है एरेनियोलॉजी किसका अध्ययन है? एरेनियोलॉजी किसका अध्ययन है? किसका अध्ययन है? मकड़ों का अध्ययन है फ्रेंड्स एरेनियोलॉजी। भी हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर एरेनियोलॉजी मकड़ों का अध्ययन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलिए स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? किसने? लेनिक ने किया था फ्रेंड्स। भी रहेगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर लेनिक। जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रखना, लेनिक ने किया था स्टेथोस्कोप का आविष्कार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े हैं? एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े हैं? किस रोग से? चेचक से जुड़े हैं एडवर्ड जेनर। सी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, शार्क मछली में कितनी हड्डियां होती हैं? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। शार्क मछली में कितनी हड्डियां होती हैं? बिल्कुल कोई हड्डी नहीं होती शार्क मछली में। बी हो जाएगा राइट आंसर। आगे देखिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंढक का लार्वा क्या कहलाता है? जल्दी से आप बताएंगे फ्रेंड्स कि मेंढक का लार्वा क्या कहलाता है। मेंढक का लार्वा कहलाता है टेडपोल। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर। मेंढक का लार्वा क्या कहलाता है? टेडपोल कहलाता है। देखिए नेक्स्ट, नृशंस प्राणी कौन सा है? जल्दी से आप बताएंगे नृशंस प्राणी कौन सा है। बिल्कुल फ्रेंड्स कौन सा है नृशंस प्राणी? कौन सा है? कछुआ है नृशंस प्राणी। डी हो जाएगा राइट आंसर। ये आप लोग अच्छे से याद रखना कि नृशंस प्राणी कौन सा है? कछुआ है नृशंस प्राणी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। आगे बढ़ेगा, निम्न में से किस जंतुओं में किस जंतु में अश्रु ग्रंथि नहीं होती है? निम्न में से किस जंतु में अश्रु ग्रंथि नहीं होती है? किसमें? घड़ियाल में अश्रु ग्रंथि नहीं होती है। डी हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर। ये आप लोग याद रखना, किस जंतु में, निम्नलिखित में से किस जंतु में अश्रु ग्रंथि नहीं होती? घड़ियाल में अश्रु ग्रंथि नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे विषैला सर्प कौन सा है? सबसे विषैला सर्प कौन सा है फ्रेंड्स? जल्दी से आप लोग बताएंगे। सबसे विषैला सर्प क्रैत। कौन है? क्रैत है सबसे विषैला सर्प। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। आगे देखिए चलिए क्या है, देखिएगा फ्रेंड्स बहुत अच्छा क्वेश्चन देखिए। देखिए घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप कौन सा है? जल्दी से आप बताएंगे फटाफट कौन सा है घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप। बिल्कुल फ्रेंड्स किंग कोबरा है जो घोंसला बनाता है। बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, पेंगुइन चिड़िया कहां पर पाई जाती है? जल्दी से आप बताएंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास जल्दी से शेयर करें ताकि वो भी यहाँ पे आके अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा सकें। देखिए पेंगुइन चिड़िया कहाँ पर पाई जाती है? कहाँ पर? अंटार्कटिका में पाए जाते हैं दोस्तों पेंगुइन चिड़िया। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। ठीक है, देखिए आगे, वह विलुप्त पक्षी जिसके चोंच में दांत था, कौन सा है? वह विलुप्त पक्षी जिसकी चोंच में दांत था, आर्क्यो टेरिक्स है फ्रेंड्स, कौन सा? आर्क्यो टेरिक्स। जी फ्रेंड्स ए रहेगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर आर्क्यो टेरिक्स, याद रखना आप लोग अच्छे से। चलिए, डॉल्फिन वर्गीकृत किए जाते हैं, किसमें वर्गीकृत किए जाते हैं डॉल्फिन? सतने में किए जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पे फ्रेंड्स राइट आंसर सतने, ये आप लोग अच्छे से याद रखना सतने, ठीक है। आगे देखिए, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? किसका होता है? पायरुविक अम्ल का होता है। किसका होता है? पायरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है क्रेब्स चक्र में, बी हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट है, अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है। अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद कौन सा होता है? कौन सा होता है? बिल्कुल फ्रेंड्स लैक्टिक अम्ल होता है अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद, सी हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। जी हाँ, याद रखना आप लोग अच्छे से। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट कौन सा होता है? मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट कौन सा होता है? कौन सा? यूरिया होता है। कौन सा होता है? यूरिया होता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर यूरिया, ये आप लोग अच्छे से याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, स्तनधारी इसमें यूरिया बनाते हैं। स्तनधारी इसमें यूरिया बनाते हैं, किसमें? किसमें? लीवर में, यकृत में यूरिया बनाते हैं। जी फ्रेंड्स याद रखना आप लोग, ऑप्शन नंबर ए रहेगा यहाँ पे राइट आंसर। और सबसे अधिक यूरिया किसमें होता है? मूत्र में होता है। और फ्रेंड्स मूत्र में यूरिया की मात्रा कितनी होती है? 46%, ये भी याद रख लेंगे आप लोग। नेक्स्ट है, मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? पीयूष ग्रंथि को ना, पीयूष ग्रंथि है, सी हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर पीयूष ग्रंथि, ये आप लोग याद रखना। मनुष्य में रुद्र क्षमता है, कहाँ पर क्षमता है? मनुष्य में रुद्र क्षमता है किसमें? बोमन संपुट में क्षमता है रुद्र, बोमन संपुट में भी हो जाएगा राइट आंसर बोमन संपुट, ये आप लोग याद रखना। नेक्स्ट है कि मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? बिल्कुल यूरोक्रोम के कारण होता है मूत्र का पीला रंग, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चलिए क्या है, गुर्दे की कार्यात्मक इकाई कौन सी है? गुर्दे की कार्यात्मक इकाई कौन सी है? नेफ्रॉन है गुर्दे की कार्यात्मक इकाई। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर, ये आप लोग याद रखना, गुर्दे की कार्यात्मक इकाई है नेफ्रॉन। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? किस पर करता है कार्य? डायलिसिस पर करता है। ऑप्शन नंबर सी रहेगा फ्रेंड्स बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर डायलिसिस, ये आप लोग अच्छे से याद रखना डायलिसिस।
नेक्स्ट है, मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? किसमें पाई जाती है? मूत्र में पाई जाती है। किसमें? मूत्र में। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर। ये जी फ्रेंड्स ये आप लोग अच्छे से याद रखना कि मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? मूत्र में पाई जाती है। नेक्स्ट है, अपोहन का प्रयोग किसकी क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? अपोहन का प्रयोग किसकी क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? वृक्क की क्रिया को पूरा करने के लिए होता है अपोहन का प्रयोग। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, मानव वृक्क अश्मरी में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन सा है? कौन है? कैल्शियम ऑक्सलेट है। कैल्शियम ऑक्सलेट है, सी हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा राइट आंसर कैल्शियम ऑक्सलेट, ये आप लोग अच्छे से याद रखना। नेक्स्ट है, हेनले का लूप का कार्य संबंधित है किससे? हेनले के लूप का कार्य संबंधित है फ्रेंड्स किससे संबंधित है? किससे? उत्सर्जन तंत्र से। किससे? उत्सर्जन तंत्र से है। ए हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर उत्सर्जन तंत्र, याद रखना आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन के चलिए क्या है, सामान्यतः निषेचन होता है किसमें होता है? जल्दी से आप बताएंगे सामान्यतः निषेचन किसमें होता है? किसमें? डिंबवाहिनी नली में होता है। ये हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा राइट आंसर। जी फ्रेंड्स ये आप लोग याद रखना, सामान्यतः निषेचन होता है किसमें? डिंबवाहिनी नली में होता है। ये हो जाएगा राइट आंसर डिंबवाहिनी नली। मीनामाता रोग का कारण क्या है? जल्दी से आप बताएंगे मीनामाता रोग का कारण क्या है? जल्दी से आप बताएंगे मीनामाता रोग का कारण क्या है? क्या है? पारा है मीनामाता रोग का कारण। जी फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए रहेगा यहाँ पे राइट आंसर। मीनामाता रोग का कारण क्या है? पारा है। ऑप्शन नंबर ए रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर पारा, ये आप लोग अच्छे से याद रखना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अनुवांशिक रोगों में कौन सा यौन संबंधित है? जल्दी से आप बताएंगे निम्नलिखित अनुवांशिक रोगों में कौन सा यौन संबंधित है? कौन सा है? हीमोफीलिया है। ये हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल यहाँ पे हमारा राइट आंसर हीमोफीलिया, ये आप लोग अच्छे से याद रखना। निम्नलिखित अनुवांशिक रोगों में कौन सा यौन संबंधित है? हीमोफीलिया है। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर हीमोफीलिया। आगे बढ़ेगा देखिए चलिए, जापानी इंसेफेलाइटिस का कारक होता है कौन होता है? जापानी इंसेफेलाइटिस का कारक कौन होता है? विषाणु होता है। बी हो जाएगा बिल्कुल फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा राइट आंसर। जी फ्रेंड्स याद रखना जापानी इंसेफेलाइटिस का कारक होता है विषाणु, तो बी रहेगा बिल्कुल राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो चुके हैं। अगर कोई डाउट है शेयर कीजिएगा, सभी के डाउट फ्रेंड्स क्लियर किए जाएंगे। जैसे अगला वीडियो आएगा तभी आपके डाउट वहां पर क्लियर कर दिए जाएंगे। जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेंगे। और जो लोग पहली बार यहाँ पे आए हैं सभी लोग फटाफट, और जिन्होंने फ्रेंड्स अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।